बच्चों, आज हम चर्चा करेंगे कक्षा 11 के इकोनॉमिक्स विषय पर और इसमें हम डिस्कस करेंगे यूनिट फर्स्ट, जिसमें हम बात करेंगे विकास नीतियां अनुभव के बारे में, यानी उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 1990 तक भारत की अर्थव्यवस्था में क्या-क्या विकास हुआ, उस दौरान क्या-क्या नीतियां बनाई गई, हमने क्या-क्या फील किया, अनुभव किया और उसके अकॉर्डिंग हमने क्या-क्या उपलब्धि हासिल की और सरकार के द्वारा क्या-क्या प्रयास किए गए, उस पर ही इस यूनिट पर चर्चा करेंगे, जिसमें आज हम चैप्टर फर्स्ट पर डिस्कस करेंगे, जिसके, जिसका नाम है भारतीय स्वतंत्रता पूर्व संध्या पर भारत की अर्थव्यवस्था। देखिए बच्चों, मैं आपको बताना चाहूंगा 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आजाद हुआ, लेकिन इससे पहले हम ब्रिटिश हुकूमत के अधीन गुलाम थे और करीब 200 साल तक हम उनके अधीन रहे, उपनिवेशक में रहे। फाइनली एक लंबे स्वतंत्रता संग्राम के बाद, हमारे बहुत से स्वतंत्रता सैनिकों के बलिदान के बाद भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आजाद हुआ और उसके बाद हमने हमारी अर्थव्यवस्था को उत्थान के लिए, विकास के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था को अपनाया। तो बच्चों, इस टॉपिक को सु-, इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हमें इस चैप्टर की बारीकी से समझना पड़ेगा। देखिए बच्चों, मैं आपको बताना चाहूंगा, भारत आजादी से, भारत अंग्रेजों के आगमन से पहले भारत एक धनी राष्ट्र की श्रेणी में गिना जाता था, एक संपन्न राष्ट्र की श्रेणी में गिना जाता था। भारत में प्रारंभ में राजतंत्र हुआ करता था, लेकिन मुगल काल के उपरांत भारत में ब्रिटिश शासन आया और उन्होंने भारतीय अर्थव्यवस्था का शोषण करना शुरू किया। शोषण के नाम पर इन्होंने, सॉरी, शासन के नाम पर इन्होंने शोषण किया, यानी वोट डालो राज करो की नीति से हमारे राजाओं को आपस में झगड़ा कर इन्होंने धीरे धीरे पूरे भारत की अर्थव्यवस्था पर कब्जा कर लिया, जिससे भारत की अर्थव्यवस्था शत विशत हो गई। यानी फाइनली अगर हम बात करें तो भारत की अर्थव्यवस्था गर्त की ओर चली गई। इस दौरान लंबे संघर्ष के बाद भारत आजाद तो हुआ, लेकिन उस आजादी के बाद भी उस अर्थव्यवस्था के जख्म हमको देखने को मिले। यानी भारत में, भारत की आर्थिक स्थिति बड़ी दयनीय थी। हमारे पास पर्याप्त खाद्यान्न की समस्या थी, पर्याप्त खाद्यान्न नहीं था, खाने की समस्या थी। इसके अलावा हमारे व्यापार खत्म थे, हमारे पास उन्नत तकनीकों का अभाव था, पूंजी का अभाव था। तो कहीं ना कहीं कई चीज़ों की कमी की वजह से भारतीय अर्थव्यवस्था उत्थान नहीं कर पाई। फाइनली देश आज़ादी के बाद भारत में आर्थिक नियोजन का दौर शुरू हुआ। तो बच्चों, आगे हम इस पे भी चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले अर्थव्यवस्था, जिस दिन भारत आजाद हुआ उस दौरान भारत की स्थिति क्या थी, पहले इस पे चर्चा करते हैं। उसके बाद बात करते हैं कि भारत के आर्थिक नियोजन में क्या-क्या प्रयास किए गए। यानी आज हम इकोनॉमिक्स में इस मेजर टॉपिक पे डिस्कस करेंगे और इसी से हमें पता चलेगा भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में। बच्चों, एक बात तो बताना चाहूंगा, कक्षा इलेवंथ में अर्थशास्त्र का केवल बेसिक बातें बताई गई और भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में ही इसमें बताया गया है। जब आप कक्षा ट्वेल्थ में जाओगे तब आपको अर्थशास्त्र की ब्रांचेज पढ़ने का मौका मिलेगा, उसमें आप माइक्रो मैक्रो ये चीजें पढ़ोगे। लेकिन इलेवंथ क्लास में हम इंडियन इकोनॉमिक्स पे ही चर्चा करेंगे, यानी भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ भी हम भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में देख रहे हैं कि किस प्रकार भारत की अर्थव्यवस्था कैसे संपन्न थी और किस प्रकार अंग्रेजों के आगमन के बाद उनके द्वारा शासन करने के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था कैसे गर्त की तरफ चली गई और बाद में इसका उत्थान के लिए भारत सरकार के द्वारा क्या-क्या प्रयास किए गए, इस पर क्या हो, इस पे भी हम चर्चा करेंगे। तो बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आज हम चर्चा करेंगे लेसन नंबर वन पर। देखिए, भारत का आर्थिक विकास हुआ, बिल्कुल अच्छी बात है, लेकिन उससे पहले अगर हम बात करें तो भारत की स्थिति काफी दयनीय थी। मैं आपको बताना चाहूंगा, महान अर्थशास्त्री मार्शल ने भी कहा था कि मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों तरफ अर्थतंत्र चक्कर लगाता है। बिल्कुल सही है, जिस प्रकार मुद्रा के चारों तरफ मुद्रा को लेने के लिए, करेंसी को लेने के लिए, रुपए के लिए पूरा अर्थतंत्र चक्कर लगाता है, उसी प्रकार अंग्रेजों, देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा, ब्रिटिश शासन के अंडर में भारत सहित और भी एशिया के कई देश, यूरोप की कई कंट्रियां अंग्रेजों के अधीन थी, ब्रिटेन के अधीन थी, हम भी उनके उपनिवेश थे। अंग्रेजों के द्वारा भारत सहित कई देशों में उनका शासन चला, लेकिन भारत उनके लिए एक महत्वपूर्ण देश था। इसलिए इंपॉर्टेंट बात कही विक्टर अलेक्जेंडर ब्रूस ने कि भारत वह धुरी है, ध्यान रखिएगा, जो कि ब्रिटिश साम्राज्य के लिए महत्वपूर्ण है। अगर ये भारत ब्रिटिश साम्राज्य से अलग हो जाता है, स्वतंत्र हो जाता है, तो ब्रिटिश शासन को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, क्योंकि एक्चुअल में ब्रिटिश शासन के लिए भारत उन्हें एक अच्छा सा, साधन के रूप में काम आ रहा था, क्योंकि हमारे से कच्चा माल उनके लिए जा रहा था, क्योंकि ब्रिटेन में उस दौरान औद्योगिक विकास में गति की ओर अग्रसर था और उस दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था उनके सपोर्ट में काम कर रही थी। यानी कहने का मतलब अंग्रेजों के द्वारा अपने देश के कल्याण के लिए, अपने देश में आर्थिक विकास करने के लिए यहाँ से उन्हें सस्ती दर में और अच्छा कच्चा माल प्राप्त हो रहा था, तो इस तरह से वो उनके लिए एक सहयोगी देश के रूप में काम कर रहा था। तो कुल मिला के वेक्टर जो है विक्टर अलेक्जेंडर ब्रूस ने भी ये बात कही कि भारत हमारे साम्राज्य की दूरी है। देखिए इंपॉर्टेंट बात कही उन्होंने, यानी इस बात से यह साबित होता है बच्चों कि वह उनके लिए एक धुरी का काम कर रहा था, क्योंकि यदि उन्होंने ये बात कही ना कि यदि हमारे साम्राज्य से भारत अलग हो जाता है तो हम जी, अगर कोई राज्य अलग हो जाता है तो हम जीवित रह सकते हैं, लेकिन अगर भारत हमसे अलग हो जाता है तो हम जीवित नहीं रह सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट बात उन्होंने कही, क्योंकि ऐसा क्यों कहा उन्होंने, ऐसा इसलिए कहा उन्होंने बच्चों क्योंकि ब्रिटेन के लिए हम उनके लिए एक लाभकारी केंद्र के रूप में थे, यानी ब्रिटेन अपने महत्वाकांक्षी उद्देश्यों को पूरा करने के लिए भारत का शोषण कर रहा था, इसलिए वहां के वाइसराय ने ये बात भारत के दृष्टिकोण में उन्होंने कही। आगे हम बात करें भारत के इतिहास की बात करें तो भारत का अतीत काफी पुराना था, गौरवपूर्ण था, क्योंकि भारत एक संपन्न देश में गिना जाता था। यानी सत्रहवीं शताब्दी के समय की अगर हम बात करें, यानी ब्रिटिश अंग्रेजों के आगमन से पहले की बात करें तो भारत अपने आप में एक संपन्न देश था, खुशहाल देश था और विकास की ओर अग्रसर था। उस उस दृष्टिकोण में देखें तो एक धनी राष्ट्र के रूप में था, संपन्न राष्ट्र के रूप में था। लेकिन सत्रहवीं शताब्दी के बाद हमारे देश में जैसे अंग्रेजों का आगमन हुआ तो उन्होंने यहाँ शोषण करना शुरू किया। तो यहाँ एक बात ध्यान रखिएगा, भारत अपने आप में एक स्वतंत्र राष्ट्र था, संपन्न था, गतिशील राष्ट्र था, उसकी अर्थव्यवस्था एक संपन्न रूप से गिनी जाती थी और दुनिया के विकसित देशों में भारत का नाम सुना जाता था। लेकिन ब्रिटिश शासन के बाद भारत में शोषण हुआ, उनकी दोषपूर्ण नीतियों के कारण उनके भेदभावपूर्ण नीतियों के कारण भारतीय अर्थव्यवस्था गतिहीन हो गई, पिछड़ गई और गर्त की तरफ चली गई। तो ये इंपॉर्टेंट बात है जो भारत की अर्थव्यवस्था के आर्थिक पतन का कारण है। वही अगर हम बात करें तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आजाद हुआ दोस्तों, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आजाद हुआ। लेकिन आजादी से पहले की अगर बात करें तो ब्रिटिश शासन के अधीन हम अंडर में थे और ब्रिटिश शासन में ब्रिटेन अपने देश में औद्योगिक ढांचे के विकास के लिए, अपने देश में औद्योगिक आधार को डेवलप करने के लिए भारत से कच्चा माल प्राप्त कर रहा था। यानी हम उसके लिए मात्र एक कच्चा माल प्रदायक देश के रूप में गिने थे, यानी हम उसके लिए एक तरह से कच्चा माल उपलब्ध कराने के रूप में काम कर रहे थे। इस तरह से उन्होंने हमारा शोषण किया अपने महत्वाकांक्षी उद्देश्यों को पूरा करने के लिए। स्वतंत्रता के समय अगर हम बात करें तो भारतीय अर्थव्यवस्था अत्यंत पिछड़ गई थी, गतिहीन हो गई थी। यानी भारतीय अर्थव्यवस्था के उत्थान के उत्थान करने के लिए हमारे पास पर्याप्त विचारधारा नहीं थी, पर्याप्त रूप से हमारे पास वित्तीय संसाधन नहीं थे, सहयोग नहीं था। यही कारण था कि हमारी स्थिति काफी दयनीय थी। तो दोस्तों ये बात इंपॉर्टेंट कही गई है बुक्स में कि स्वतंत्रता के समय हमारी आर्थिक स्थिति रियल में बहुत खराब थी। तो स्वतंत्रता के समय भारतीय अर्थव्यवस्था अत्यंत पिछड़ गई थी, अविकसित थी, गर्त की ओर चली गई थी। और ये इसका सबसे बड़ा कारण है अंग्रेजों द्वारा चलाई गई अनुचित आर्थिक और राजनीतिक नीतियों के कारण। यानी उन्होंने अपने फायदे के लिए भारत का शोषण किया, यानी कहने का मतलब शासन के नाम पे उन्होंने शोषण ही किया है और भारत की अर्थव्यवस्था निर्धन, गतिहीन और पिछड़ती गई। ठीक है बच्चों, आगे बात करें औपनिवेशिक शासन के दौरान भारत की स्थिति कैसी थी। देखिए करीब 200 साल तक अंग्रेजों का भारत में शासन रहा और हम उनके अधीन रहे। उस दौरान भारत में किसी तरह का कोई विकास नहीं माना जाता है, केवल निम्न स्तरीय विकास हुआ है। यानी अंग्रेजों ने अपने निजी स्वार्थ को पूरा करने के लिए भारत में शासन किया और शासन के नाम पर उन्होंने यहाँ शोषण ही किया। देखिए निम्न स्तरीय आर्थिक विकास की बात करें तो कहने का मतलब क्या हुआ कि अंग्रेजों के भारत आगमन से पहले हम संपन्न थे। मान मैं बताना चाहूंगा कि उस समय भी हमारी अर्थव्यवस्था कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था थी, यानी उस समय भी हमारी अर्थव्यवस्था कृषि प्रधान थी, लेकिन हम उस समय संपन्न थे, आय के अच्छे स्रोत थे और खुशहाल जिंदगी जी रहे थे। यानी भारत एक तरह से निर्धन एक धनी राष्ट्र के रूप में था, लेकिन अंग्रेजों के आने बाद उन्होंने यहाँ पर भेदभावपूर्ण नीति अपनाई, अनुचित आर्थिक नीति अपनाई और यहाँ से कच्चा माल सस्ती दरों में उठाकर अपने देश में हो रहे औद्योगिक ढांचे के विकास में लगा दिया। यानी कुल मिला के हमसे ही हमारा सस्ता माल लेकर अपने देश में ले जाकर निर्मित करके महंगे दामों में हमें बेचना शुरू किया। यानी भारत की अर्थव्यवस्था को उन्होंने अपने महत्वाकांक्षी उद्देश्यों को पूरा करने के लिए तहस नहस कर दिया। तो इस तरह से उन्होंने भारत का शोषण किया। तो यहां अगर हम बात करें तो अंग्रेजों ने भारत के आर्थिक विकास में कोई महत्वपूर्ण कदम नहीं उठाए।
अगर हम देखें तो अंग्रेजों के आगमन से पहले हम कृषि क्षेत्र थे, कृषि से जुड़े अन्य क्षेत्रों में कार्य कर रहे थे। उस समय अगर हम बात करें मुर्गी पालन, पशु रेशम कीट पालन, कृषि के बारे में बात करें, पशुपालन, ऐसे बहुत से प्राथमिक क्षेत्र से जुड़े व्यवसाय में हमारे जनसंख्या और जनाधिक्य उसमें शामिल था। और अगर उस समय का अगर हम देखें तो भारत का नाम विश्व के अन्य देशों में भी था और विश्व प्रसिद्ध नामों में भारत का नाम सुना जाता था, क्योंकि भारत में उस समय अगर हम बात करें तो रेशम वस्त्र के लिए, धातु आधारित वस्तु के लिए, बहुमूल्य मणिरत्न आदि से जुड़ी शिल्प कलाओं के लिए उत्कृष्ट केंद्र था। यानी भारत का नाम उस समय भी इतिहास के पन्नों में गिना जाता था, भारत की कलाकृति को समझा जाता था। यानी विश्व के पटल पर अगर हम बात करें तो भारत एक उभरता हुआ देश था जो अपनी कलाओं के लिए, अपने संसाधनों के लिए, अपने उत्कृष्ट वस्तुओं के लिए विश्व प्रसिद्ध था। तो यहाँ मैं आपको ये बात बताना चाहता हूं बच्चों कि अंग्रेजों के आगमन से पहले भी हम संपन्न थे, स्वतंत्र थे, खुशहाल थे, विकास की ओर अग्रसर थे और हमारे पास परंपरागत रूप से तकनीक के आधार पर हम कार्यरत थे। यानी हमारे पास उस समय सूती, रेशमी वस्त्र, धातु आधारित बहुमूल्य मणिरत्न आदि से जुड़ी शिल्प कलाओं में हम उत्कृष्ट केंद्र थे। हमारे यहाँ लघु कुटीर उद्योगों का संचालन तो हुआ करता था। भारत विश्व में विख्यात हो चुका था, जिसमें अगर हम बात करें जैसे रेशम, सूती वस्त्र क्वालिटी रूप से हमारे रूप थे। संगमरमर की बात करें, ये विश्व प्रसिद्ध हमारे यहाँ था। लकड़ी पे जो नक्काशी होती है उसके लिए हम विश्व प्रसिद्ध थे। यानी दुनिया के कई देशों में हमारे काम की पहचान थी, डिमांड थी, मांग थी, है ना बच्चों। सोने चांदी के आभूषण यहाँ से जाते थे, जैम ज्वेलरी का काम बहुत फेमस था। तो इस तरह से भारत विश्व में पहले से ही अपना लोहा मनवा रहा था अपनी कलाकृतियों के रूप से, विश्वविख्यात के रूप से। लेकिन अंग्रेजों के आने के बाद भारत की अर्थव्यवस्था को गहरा झटका लगा और हमारे सारे लघु कुटीर उद्योगों का धीरे धीरे दमन होने लगा। आगे बात करें, एग्जाम्पल देखें कि किस प्रकार भारत अपनी अपनी कीर्तिमान विश्वविख्यात कर रहा था, किस प्रकार भारतीय आधारित उद्योग की पहचान विश्व में थी। तो उसमें एक सबसे बड़ी पहचान बात करें सूती वस्त्र उद्योग की, और उसमें अगर हम बात करें सबसे पहले ढाका का मलमल। देखिए वैसे बताना चाहूंगा ढाका का मलमल भारत का एक विश्व प्रसिद्ध था और अब वर्तमान में ढाका बांग्लादेश में चला गया और बांग्लादेश की राजधानी बन चुकी है, लेकिन उस समय बांग्लादेश भारत का हिस्सा था। मैं आपको बताना चाहूंगा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के समय जब भारत का विभाजन हुआ तो भारत के दो टुकड़े हुए, जिसमें एक पाकिस्तान बना और एक भारत बना। यानी 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान के रूप में दो पाकिस्तान बने, एक पश्चिमी पाकिस्तान, एक पूर्वी पाकिस्तान। वर्तमान में जो पूर्वी पाकिस्तान है वो बांग्लादेश के रूप में जाना जाता है और जो पश्चिमी पाकिस्तान है वो वर्तमान में मूल पाकिस्तान जाना जाता है। यानी भारत के दो टुकड़े हुए थे, एक पूर्वी हिस्से का टुकड़ा और एक पश्चिमी हिस्से का टुकड़ा। जो पश्चिम है वो अभी इस समय पाकिस्तान है और जो पूर्वी हिस्सा है वो इस समय बांग्लादेश के रूप में गिना जाता है। लेकिन अंग्रेजों के आगमन से पहले भारत एक बहुत बड़ा देश था और उस दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था एक संपन्न अर्थव्यवस्था के रूप में गिनी जानी थी। साथ ही भारत में जो महत्वपूर्ण उत्पादन के केंद्र थे, सूती वस्त्र, सूती वस्त्र, शहद के बारे में बात करें, इसके अलावा लकड़ी की नक्काशी के बारे में बात करें, इसके अलावा अगर हम बात करें संगमरमर के बारे में, पत्थरों के कार्य के बारे में, सोने चांदी के ज्वेलर्स के बारे में, हम काफ़ी चीज़ों में हमारी डिमांड थी, हमारी कलाकृतियों की विश्व में पहचान थी। तो इस तरह से बात करते हैं बंगाल के सूती उद्योग के बारे में। और बंगाल के सूती उद्योग में बात करें तो ढाका जो कि बंगाल में अब इस समय बांग्लादेश में चला गया, ये वो प्रसिद्ध केंद्र था जहां पर मलमल का निर्माण होता था। अब ये मलमल क्या होता है? मलमल एक प्रकार का सूती कपड़ा होता है, बहुत ही पतले धागे का होता है, महीन धागों का होता है और एक महीन कपड़ा होता है। ये शाही कपड़ा माना जाता था और शाही वस्त्र में इसका प्रयोग हुआ करता था। इसे शाही मलमल या मलमल खास भी कहते थे और उस समय रॉयल फैमिली के लोग इस कपड़े को पहनते थे क्योंकि ये बहुत मेहनत महीन धागे से निर्माण किया जाता था और महंगा हुआ करता था और इसकी डिमांड भारत सहित विश्व के अन्य देशों में हुआ करती थी। यानी इससे ये साबित होता है कि भारतीय अर्थव्यवस्था उस समय भी विकास की ओर अग्रसर थी और हमारी कलाकृति विश्व प्रसिद्ध थी। यानी अंग्रेजों से पहले, हमारी अंग्रेजों के आगमन से पहले हमारी स्थिति अच्छी थी, लेकिन अंग्रेजों के आने के बाद हमारी अर्थव्यवस्था को गहरा झटका लगा और किस प्रकार भारत का दमन हुआ, इस पे हम चर्चा कर रहे हैं बच्चों। तो आपको इस टॉपिक से, इस टाइटल से समझ में आ गया होगा कि हम यहाँ तुलना कर रहे हैं आज़ादी से, भारत जब आज़ाद हुआ तो उस समय भारत किस की अर्थव्यवस्था सामने क्या क्या समस्याएं थी उस पर हम प्रकाश डाल रहे हैं। और इसी के साथ हम देख रहे हैं कि अंग्रेजों के आने से पहले हमारी स्थिति कैसी थी और आने के बाद उन्होंने हमारी अर्थव्यवस्था को किस प्रकार शोषण किया और उस शोषण के नतीजे क्या है उस पर हम बात कर रहे हैं। और उसके बाद हमारे उस तत्कालीन प्रधानमंत्री, देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उस समय देश की सरकार के द्वारा क्या प्रयास किए गए, इस पे भी हम आगे चर्चा करेंगे। इस तरह से हम यहाँ पर बीते 200-250 साल का पूरा भारतीय अर्थव्यवस्था पर अध्ययन कर रहे हैं ताकि हमें पता चल सके कि भारतीय अर्थव्यवस्था कहाँ थी, कहाँ चली गई और इसे अब कहाँ ले जाने के लिए, इसका उत्थान और विकास करने के लिए, कल्याण करने के लिए भारत सरकारों के द्वारा क्या-क्या प्रयास किए गए, इस पे भी हम चर्चा कर रहे हैं। तो बच्चों आपको इस, इस हेडिंग से ये बात समझ में आ गई हो गई। आगे हम बात करते हैं स्वतंत्रता के समय भारत की स्थिति। अब ये तो थी अंग्रेजों के आगमन से पहले की स्थिति कि अंग्रेजों के आगमन से पहले हम संपन्न थे, हम एक विकास की ओर अग्रसर थे, हम खुशहाल थे, हमारी अर्थव्यवस्था एक विकास गतिशील अर्थव्यवस्था थी और उस समय लघु उद्योग, कुटीर उद्योगों का धीरे धीरे विकास हो रहा था। साथ ही भारतीय भारतीय उद्योगों का, परंपरागत उद्योगों का विश्व पहचान थी। लेकिन अंग्रेजों के आगमन के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था को एक गहरा झटका लगा और इसके जख्म हमें जब हमारे देश आज़ाद हुआ उस दौरान हमें देखने को मिला, क्योंकि भारत की अर्थव्यवस्था उस समय गर्त की तरफ चली गई थी, एक तरह से निम्न स्तर पर चली गई थी और इसके उत्थान के लिए हमें बहुत प्रयास करने पड़े। आइए बच्चों उस पर चर्चा करते हैं। तो बात करते हैं स्वतंत्रता के समय भारत की स्थिति। देखिए, जब भारत आज़ाद हुआ यानी आज़ादी की उस पूर्व संध्या के दौरान देखें तो उस समय भारत की अर्थव्यवस्था की आर्थिक स्थिति अगर हम देखें तो वो काफ़ी दयनीय थी। भारत की अर्थव्यवस्था गतिहीन हो चुकी थी, पिछड़ी हुई थी और ऐसी दशा में भारत की अर्थव्यवस्था को उठाना बहुत जरूरी था। ब्रिटिश कंपनियों ने भारत में शासन किया और शासन के नाम पे उन्होंने शोषण किया और यहाँ उनके शासन करने के पीछे मुख्यतः दो ही उद्देश्य थे। पहला उद्देश्य उनका यहाँ से कच्चा माल प्राप्त करना था ताकि वो अपने देश में हो रहे औद्योगिक विकास में उसका यूज कर सके, और दूसरा उसी माल को निर्मित माल के रूप में भारत सहित दुनिया के अन्य देशों में बेचना ताकि मोटी इनकम कमाई वो कर सके। तो ये उनके उद्देश्यों से ये साबित हो रहा है कि किस प्रकार अंग्रेजों ने अपने निजी स्वार्थों का पूर्ण प्रयोग किया। ठीक है बच्चों, तो ये इंपॉर्टेंट बात थी। और इन्हीं उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए ब्रिटिश शासन ने विभिन्न प्रकार के आर्थिक और राजनीतिक नीतियां भारत में थोपना शुरू कर दिया। यहां तक कि हम इसे कह सकते हैं अनुचित नीतियों का उन्होंने प्रयोग किया और शासन के नाम पर शोषण किया, और इसी वजह से भारत की अर्थव्यवस्था गर्त की ओर चली गई। अब इन इन नीतियों की वजह से भारत में क्या हुआ, तो मैं आपको बताना चाहूंगा इन नीतियों के परिणाम स्वरूप भारत की जो अर्थव्यवस्था थी वो निर्धन हो गई, गतिहीन हो गई। यानी हमें पता ही नहीं कि अब हमें आगे क्या करना है। जो हमारे विचारक थे, उद्योगपति थे, उनका शोषण होने लगा ने लगा। हमारे यहाँ पे अलग अलग तरह के कर लगा दिए गए, किसानों को उनकी उपज का मूल्य मिलना बंद हो गया। कई तरह के ऐसे धीरे धीरे अनुचित अप्रभावी नीतियों की वजह से भारत की अर्थव्यवस्था को गहरा झटका लगा। वही हमारी अर्थव्यवस्था पिछड़ गई, निष्क्रिय हो गई और कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था में बदल गई। जहां हम अगर हम बात करें तो कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था के साथ हम औद्योगिक क्षेत्र की तरफ बढ़ रहे थे, सेवा क्षेत्र की ओर बढ़ रहे थे। भारत की अर्थव्यवस्था प्राथमिक से द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र की ओर अग्रसर थी, वो वही प्राथमिक में रह गई। यानी अगर हम बात करें तो आज़ादी के समय अगर हम बात करें तो भारत की करीब नब्बे प्रतिशत के आसपास जनसंख्या कृषि व कृषि से जुड़े व्यवसाय में ही रह, सीमित रह गई। यानी हम आगे उत्थान ही नहीं कर सके, यानी हमें परंपरागत तकनीकों पर ही निर्भर रहना पड़ा और प्राथमिक क्षेत्र पर ही निर्भर रहना रहना पड़ा। और इसी वजह से भारत में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी की दर रही। और उसमें अगर हम बात करें तो जैसे मौसमी बेरोजगारी, छुपी हुई बेरोजगारी, ऐसे बहुत सी तरह की बेरोजगारी देखने को मिली। भारत क्या करता था, मैं आपको बताना चाहूंगा भारत के बारे में कि भारत इंग्लैंड को कच्चे माल की पूर्ति करने का तथा वहां से बने माल को को यहाँ पे आयात करने वाला एक केंद्र बन चुका था, एक देश बन चुका था। बस भारत अंग्रेजों के लिए यही काम कर रहा था, यानी भारत अपने आप में कुछ कर ही नहीं पा रहा था। उनका डेवलपमेंट रुक गया क्योंकि उन पर राजनीतिक आर्थिक रूप से सम्मिश्र निर्णय बनाने का काम ब्रिटेन की महारानी करती थी, इंग्लैंड से ये शासन प्रणाली चलती थी क्योंकि हम उसके औपनिवेशक थे, हम अंग्रेजों, हम ब्रिटिश शासन के अधीन थे। तो इस तरह से अगर हम बात करें तो भारत आ, आ, का जो आर्थिक पतन जो हुआ वो उस दौरान हुआ और यही कारण था कि भारत की अर्थव्यवस्था गर्त में चली गई। औपनिवेशिक शासकों यानी अंग्रेजों ने कभी भी भारत के राष्ट्रीय और प्रति व्यक्ति आय का आकलन नहीं किया, उसके बारे में उन्होंने विचार नहीं किया। लेकिन अगर हम बात करें तो हमारे देश में कुछ आ, समाज सेवकों ने, अर्थशास्त्रियों ने, विचारकों ने इस राष्ट्रीय आय की गणना करने का प्रयास किए, जिसमें अगर हम गिने तो सबसे पहले दादा भाई नारोजी ने इस पर प्रयास किया, विलियम डिग्बी ने किया, उसके बाद बात करें फिंडले शिरा, जोशी वाडिया, इसके अलावा विजेंद्र रंग, विजेंद्र कस्तूरी रंगा वरदराज राव ने, पीसी पीसी महालनोबिस ने, आर सी देसाई ने, ऐसे प्रमुख बहुत से अर्थशास्त्री थे जिन्होंने इस पर भारत की अर्थव्यवस्था पर काम किया, राष्ट्रीय आय की गणना का प्रयास किए। वही अगर हम देखें तो उस समय भारत की राष्ट्रीय आय निम्न स्तर पर थी और निम्न ही प्रति व्यक्ति आय थी। और यही कारण था कि विश्व की अगर हम तुलना करें विश्व के अन्य देशों के साथ, सॉरी भारत की तुलना विश्व के अन्य देशों के साथ अगर हम करें तो हमारी प्रति व्यक्ति आय बहुत ही, प्रति व्यक्ति आय का स्तर बहुत ही नीचा था। ध्यान रखिएगा, यानी हमारी आर्थिक उस समय राष्ट्रीय बहुत ही कम स्तर पर थी और प्रति व्यक्ति आय तो और भी नीचे थी। यही कारण था कि उसका, यही कारण था कि हम विश्व के अन्य देशों के बराबर नहीं रहे और हमारी अर्थव्यवस्था पिछड़ती गई। भारत में प्रति व्यक्ति आय न केवल कम थी बल्कि उसमें वृद्धि की दर भी बहुत ही धीमी थी। यानी हम आगे हमारे पास पर्याप्त रूप से जब हाँ, उच्चावचन का प्रयास नहीं हुए, हमारे उत्थान के लिए प्रयास नहीं किए गए, तो बच्चों इसकी वजह से भारतीय अर्थव्यवस्था को गहरा झटका लगा। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। तो और दूसरा कारण, उस दौरान भारत में जनसंख्या का स्तर बढ़ता गया, रोजगार के अवसर कम पैदा हुए, तो रोजगार के रोजगार अवसर की कमी की वजह से, बेरोजगारी की दर बढ़ने से, कृषि पर आश्रित रहने की वजह से हमारी प्रति व्यक्ति आय बहुत कम रही। देखिए बच्चों, मैंने आपको बताया था क्योंकि भारत एक कृषि प्रधान देश बनकर ही रह गया और भारत की कृषि मानसून पर निर्भर है। इसी कारण से अगर हम देखें तो भारत के पास परंपरागत तकनीकें थी, उन्नत तकनीकों का अभाव था, पर्याप्त रूप से बीजों का अभाव था, महंगे बीजों की, महंगे बीज थे, कई यंत्रीकरण का, यंत्रों का, कृषि यंत्रों का अभाव था। तो कहीं ना कहीं कृषि क्षेत्र में भी हम बात करें तो हमने कोई ज़्यादा विकास नहीं कर पाया। यही कारण था कि आज़ादी के समय हमारे पास खाद्यान्न क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण कमी थी और इसीलिए हमने इसके प्रयास के लिए भारत सरकार के द्वारा फिर बाद में हरित क्रांति भी लाई गई, इस पर भी आगे हम चर्चा करेंगे। तो कहीं ना कहीं हम देखें तो हम एक कृषि प्रधान देश बनकर ही रह गए और इसी कारण हमारे देश में बहुत सी तरह की बेरोजगारी उत्पन्न हुई और यही कारण था कि प्रतियोगिताएं बहुत ही, प्रतियोगिता की दर बहुत ही कम रही और परिणाम तो राष्ट्रीय भी कम रही। बच्चों आगे बात करते हैं कि बीसवीं सदी के पूर्वार्ध में, जैसे बीसवीं सदी का आगाज हुआ उस दौरान भारत में राष्ट्रीय आय की अगर हम बात करें तो वार्षिक दर मात्र दो परसेंट से भी कम थी, यानी उस समय जीडीपी हमारी दो परसेंट से बहुत कम थी। और प्रति व्यक्ति उत्पाद की बात करें तो ये तो लगभग आय की बात करें तो ये केवल आधा परसेंट के आसपास ही था। अब राष्ट्रीय की गणना सबसे पहले किसने करी, तो मैं आपको बताऊं, भारत में राष्ट्रीय की गणना व्यक्तिगत रूप से दादा भाई नारोजी ने की थी। दादा भाई नारोजी को भारत की आशा कहते हैं, भारत का वयोवृद्ध पुरुष भी कहते हैं, ग्रेट ओल्ड मैन भी कहा जाता है और भारतीय राजनीति का पिता भी इन्हें कहा जाता है। उन्होंने सबसे पहले अठारह सौ अड़सठ में राष्ट्रीय की गणना की थी, जिसके लिए उन्होंने लेखा वर्ष माना था वो अठारह सौ सड़सठ से अड़सठ, या अठारह सौ सड़सठ से अड़सठ का मतलब होता है बच्चों कि एक अप्रैल अठारह सौ सड़सठ से इकतीस मार्च अठारह सौ अड़सठ को उन्होंने वित्त वर्ष मानते हुए उन्होंने राष्ट्रीय आय की गणना करी थी।
ध्यान रखिएगा। और उन्होंने इस राष्ट्रीय की गणना करी तो उन्होंने इस, इसको इसको जिस लेख में लिखा उसका नाम था धन पलायन का सिद्धांत, ध्यान रखिएगा। और एक बुक लिखी थी जिसका नाम है poverty and British rule of India में उन्होंने इसमें कहा था। और उस धन पलायन सिद्धांत में उन्होंने कहा कि ये अनिष्टों का अनिष्ट है, यानी इविल ऑफ ऑल इविल, यानी किस प्रकार भारत भारत की भारत भारतीय अर्थव्यवस्था का शोषण हो रहा है और किस तरह से यहाँ का धन विदेशों में जा रहा है। यानी कहने का मतलब हमारे यहाँ किसान को पर्याप्त उपज का मूल्य नहीं मिल रहा, हमारे यहाँ कारीगरों को उनकी कीमत नहीं मिल रही, हमारे यहाँ उद्योग धंधों का धंधों का पतन हो रहा है, हमारे कच्चा माल हमसे ही सस्ती दर में लेकर हम ही बाद में महंगे दामों में बेचा जा रहा है। तो इस तरह से भारत का भारत को किस प्रकार एक भारत एक संपन्न राष्ट्र था, उस भारत को कैसे गरीब बना दिया जा रहा है, कैसे निर्धन राष्ट्र की तरफ धकेला जा रहा है, ये बात उन्होंने अपनी इस बुक के माध्यम से कही। और उस समय उन्होंने कहा कि भारत के व्यक्ति की प्रति व्यक्ति आय मात्र बीस रुपए वार्षिक थी, यानी उस समय हमारी प्रति व्यक्ति आय सबसे कम रही, ध्यान रखिएगा, सबसे कम उन्होंने उस समय बताई। तो ये ध्यान रखिएगा। तो यह बच्चों एक क्वेश्चन बन सकता है कि भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो बच्चों ध्यान रखना, दादा भाई नारोजी थे जिन्होंने सबसे पहले राष्ट्रीय आय का आकलन किया था। अब बात करें, देखिए राष्ट्रीय की गणना की गणना दादा भाई नारोजी ने करी, फिंडले शिराज ने करी, जोशी वाडिया ने करी, बहुत से व्यक्ति आए जिन्होंने अपने अपने पक्ष रखे और अपने अपने व्यक्तिगत विचारधाराओं के आधार पर, पैमानों के आधार पर उन्होंने राष्ट्रीय की गणना करी। लेकिन भारत में वैज्ञानिक रूप से पहली बार राष्ट्रीय की गणना किसने करी? शुद्ध रूप से वैज्ञानिक पद्धति के आधार पर राष्ट्रीय की गणना किसने करी? तो विजेंद्र कस्तूरी रंगा वरदराज राव ने सबसे पहले 1932 में इस फॉर्मूले को दिया। मैं बताना चाहूंगा औपनिवेशिक शासनकाल के दौरान, यानी अंग्रेजों के आगमन, अंग्रेजों के कार्यकाल के दौरान ब्रिटिश शासन के अधीन रहते हुए विजेंद्र कस्तूरी रंगा वरदराज राव, इनका पूरा नाम है विजेंद्र कस्तूरी रंगा वरदराज राव, शॉर्ट में इन्हें वी के आर वी राव कहते हैं बच्चों। इनके द्वारा राष्ट्रीय और प्रतिव्यक्ति आय गणना करने के लिए उन्होंने विधियां बताई और उसी के आधार पर वर्तमान में भारत में राष्ट्रीय गणना की जाती है। भारत में सबसे पहले वैज्ञानिक आधार पर राष्ट्रीय गणने का राष्ट्रीय आय की गणना करने हेतु जिस विधि को लेखा पद्धति का जो प्रतिपादन किया था वो बच्चों विजेंद्र कस्तूरी रंगा वरदराज राव ने किया था। इसलिए यहाँ ये क्वेश्चन बन सकता है कि वैज्ञानिक आधार पर राष्ट्रीय की गणना करने के लिए लेखा विधि का प्रतिपादन सर्वप्रथम किसने किया था? तो बच्चों ध्यान रखना, विजेंद्र कस्तूरी रंगा वरदराज राव ने किया था। तो आपको कंफ्यूज नहीं हो, नहीं होना है, घबराना नहीं है। ये जो कंटेंट मैं आपके सामने रिपीट कर रहा हूं उन कंटेंट को आपको ध्यान से सुनना है, राइट डाउन करना है और फिर उसके अकॉर्डिंग एग्जाम में प्रिपरेशन करना है, क्योंकि ये आपके बुक्स में दे रखा है और आपको इन चीजों को समझना है, क्योंकि एग्जाम में इन्हीं कंटेंटों से क्वेश्चन पुटअप करेगा। तो यहाँ ये पॉइंट्स आपको समझ में आना होगा। तो अभी तक आपने क्या समझा बच्चों? अभी तक आपने समझा कि किस प्रकार एक हम संपन्न थे, खुशहाल देश थे, क्योंकि भारत, भारत का इतिहास बहुत पुराना है, विश्व गुरु कहा जाता है, विश्व का बहुत पुराने देशों में भारत को गिना जाता है। और भारतीय अर्थव्यवस्था की बात करें तो ये एक संपन्न अर्थव्यवस्था थी। भारतीय संस्कृति की बात करें तो ये विश्व धरोहर रह चुकी है।
और यहाँ से इसकी संस्कृति का हिस्सा बहुत से देशों से इसको जोड़ा गया है। तो भारत एक विश्व का एक महान देशों में शामिल है, लेकिन किस तरह यहाँ पर ब्रिटिश शासन के बाद भारत का आर्थिक पतन हुआ, इस पे आज हम चर्चा कर रहे हैं बच्चों। तो बच्चों आपके यहाँ तक समझ में आ गया। इसी के साथ पार्ट फर्स्ट कंप्लीट हुआ। अब अगले पार्ट में हम चर्चा करेंगे कि कौन कौन से क्षेत्र उस समय हमारे आर्थिक विकास के सामने कौन कौन सी बाधाएं थी। तो यहाँ तक मैंने आपको पार्ट फर्स्ट बताया, आगे हम इस पर चर्चा करेंगे।